News 18 India.
भ्रष्टाचार के आरोप तो तड़ीपार पर भी हैं। मुद्दा यह है कि झारखंड के खनिज को भारतीय जनता पार्टी लूटना चाहती है, झारखंड के मिनरल्स को लूटना चाहती है, इसलिए यहां की सरकार को गिराने की नाकाम कोशिश करती है।
जी,
जब से माननीय मुख्यमंत्री hemant soren जी ने शपथ लिया, उस दिन से ये लोग लगे हुए हैं।
मतलब नीतीश कुमार ने भी गड़बड़ कर रखी है।
इनके पास आज कोई नेता नहीं है। कौन नेता है इनका झारखंड के अंदर में?
आपके अनुसार, आपके अनुसार नीतीश कुमार ने भी गड़बड़ कर रही है, अजीत पवार ने भी गड़बड़ कर रखी है, सबने गड़बड़ कर, गड़बड़ कर रखी है, सिर्फ hemant soren ने गड़बड़ नहीं करी हुई है।
कितना करोड़ों का कितना करोड़ का घोटाला किया था अजीत पवार ने? ये तो आप, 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 आप आपसे छुपा है क्या?
ठीक है, ओके ओके ओके, जवाब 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 जवाब। सत्यप्रकाश मिश्रा है मेरे साथ और डॉक्टर अजय आलोक भी है। पहले डॉक्टर अजय आलोक अपनी बात को रख ले। डॉक्टर अजय आलोक,
इन्होंने इन्होंने जब अभद्रता की, कहा कि आपने बेडरूम में बुला लीजिए, तो इनको एक्चुअली या, इनकी गलती नहीं, इनको याद आ गया होगा कि ed कैसे बेडरूम में घुसी थी कल रात में दिल्ली में और 36 लाख रुपए बेडरूम से ही लेके गई है। और ये जो बार बार झारखंड को दिखा रहा है, तो झारखंड सामने बीएमडब्ल्यू भी देख रहा है और 250 करोड़ का घर भी देख रहा है जो शांति निकेतन में है। जीवन भर कभी नौकरी नहीं की, कभी व्यवसाय नहीं किया hemant soren या शिबू सोरेन ने, 250 करोड़ का घर कहां से ले लिया?
शांति निकेतन पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास भी आपके वहां रहते थे।
भगवान कुबेर आके दे गए थे। बदतमीजी इधर बात करते हैं आप। अरे पूरा चोर कहते हैं, कहते हैं कि झारखंड देश को जगमग करता है, उसी कोयले की चोरी का दलाली का आरोप लगा है आप पे।
अरे पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास वहां रहते थे। क्या बात है? अरे पढ़ के आना चाहिए ना, जानकारी लेकर के आनी चाहिए, इसलिए मैं कह रहा था।
साढ़े चार हजार करोड़ का कोयला घोटाला किया हुआ है। चोरी करने की लिमिट नहीं है, बेशर्मों की तरह आप बोल रहे हैं बैठ के, तमीज है बात करने की नहीं आपको।
कौन रहता था वहां पर?
नंबर एक के बेशरम है आप लोग।
बेशरम कौन है? आप बेशरम हैं।
मुख्यमंत्री बन गए तो अधिकार मिल गया कि हम लूटेंगे, भ्रष्टाचार करेंगे, और उसके बाद ये ed के अफसर जाएंगे तुम पे एसटी एससी के एक्ट का मुकदमा करवाएंगे।
अरे नंबर वन, पूरे भारत के नंबर वन बेशरम है आप तो। आप क्या बात करेंगे?
ये ये लोग देश चलाने वाले हैं।
आज यहां कल वहां।
ऑरेंज काउंटी बना दिया इसको, बनाना कंट्री बना दिया इसको, बनाना कंट्री बना दिया है ना।
आप आप बात करिएगा।
अब जाके आराम कीजिए और चोरी कीजिएगा ना तो पकड़े जाइएगा, कानून के हाथ बहुत लंबे हैं।
देश चलेगा और देश चलेगा और झारखंड से ही देश चलेगा, मत घबराइए।
अरे झारखंड से देश चलेगा लेकिन hemant soren से नहीं चलेगा।
देश झारखंड से चलेगा। झारखंड को कमजोर समझने की कोशिश करते हैं आप लोग।
शांति निकेतन का बंगला कहां से आया? ये जो बीएमडब्ल्यू गाड़ी लगी हुई है कौन दे गया?
ये बिहार नहीं बनेगा, झारखंड है।
कोई गिफ्ट दे के गया बीएमडब्ल्यू का?
रोशन करने का काम किया था। ed आपके पॉकेट में है ed क्या?
बैठे हैं कभी बीएमडब्ल्यू में?
जहां मन करेगा वहां फेंक देंगे।
बीएमडब्ल्यू में बैठे हैं, बीएमडब्ल्यू में बैठे हैं ना, बैठ के जाइए बीएमडब्ल्यू में बड़े घर, बीएमडब्ल्यू में बैठ के बड़े घर जाइए, बड़ा मजा आएगा।
और जिस शांति निकेतन की बात कर रहे हैं, आपका पूर्व मुख्यमंत्री वहां रहते थे। अरे आपके पूर्व मुख्यमंत्री वहां रहते थे शांति निकेतन में। जाइए पूछिए, फोन लगाइए उड़ीसा रघुवर दास जी को।
अरे अपनी जाके सरकार बचाइए, घर में खटपट है, देवरानी जेठानी आपस में कहीं मारपीट ना कर लें।
उड़ीसा फोन लगाइए रघुवर दास जी को, कहां रहते थे? बड़ा दूसरे के घर में इंटरेस्ट है आपको, यही काम तो रहा है।
जाके जाके घर में देखिए, दोनों भाभी आपस में मारपीट कर लेंगी।
जासूसी करना रहा है, ताक झांक करना काम रहा है।
माम इसीलिए ना दो टूरिस्ट बस बुलवाया विधायकों को भेजने के लिए, पूरे विधायक भी नहीं पहुंचे हैं, पूरे विधायक नहीं पहुंचे हैं अभी वहां।
अरे जासूसी करवाते थे ना आप लोग, मुखबिरी करवाते थे ना। अच्छा, बड़ी आपको चिंता हो रही है कितने पहुंचे नहीं पहुंचे हैं, आपका क्या रोल है इसमें?
दो टूरिस्ट
आपकी क्या दिलचस्पी है इसमें?
दो टूरिस्ट बस मंगवाए ना विधायकों को भेजने के
बड़ी जानकारी है आपको।
नहीं, पर एक बात बताइए तनुज, तनुज जी, आप
लिए, भाभी लेके बैठी हुई है पंद्रह विधायक।
अरे टूरिस्ट बस से तो आप लेकर के जाते हैं।
इतना आग बबूला हो रहे हैं, इतना गुस्सा हो रहे हैं, इतना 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 परेशान हो रहे हैं, लोगों के बेडरूम में घुसने का प्रयास कर रहे हैं।
अरे झारखंड से लेकर के जयपुर गए थे आपके लोग, आपके आपके नेता लेकर के गए थे।
एक बात, एक बात तनुज, तनुज जी इत्मीनान रखिए, मैं जान रहा हूं आपके लिए संकट काल है, आपके लिए मुश्किल दौर है, I understand और I sympathise with you, I sympathise with you totally.
नहीं, हमारे लिए कोई मुश्किल का, कोई संकट का काल नहीं है। हम संकटों से लड़ेंगे।
अच्छा काल है आपके लिए, नहीं आपके लिए अच्छा काल है, मैं अच्छा काल बोल देता हूं, आपके लिए अच्छा वक्त है ये।
हाँ, हम संकटों से लड़ेंगे और माकूल जवाब देना जानता है झारखंड।
नहीं बिल्कुल माकूल जवाब दीजिएगा भाई, लोकतंत्र में अधिकार है सबका माकूल जवाब देने का, लेकिन आपके लिए अच्छा काल है, मैं बोल देता हूं, आपके लिए अच्छा दौर है कि hemant soren से ईडी की पूछताछ हो रही है, तनुज खत्री को ये बात लग रही है कि अच्छा दौर है, ये अच्छा दौर है आप लोगों के लिए, ये बुरा दौर नहीं है, अच्छा दौर है।
अरे तो तानाशाही है ना।
नहीं आपके लिए क्या है, बुरा दौर है अच्छा दौर है?
झारखंड की जनता देख रही है कि उसके चुने हुए नेता को कैसे प्रताड़ित किया जा रहा है।
ओके, सत्यप्रकाश जी को कि नीतीश जी का भी नाम लिया, एक बार नहीं तीन बार नाम लिया, बोलिए आपका जवाब।
झारखंड की जनता देख रही है कि उसके चुने हुए नेता को कैसे प्रताड़ित
ओके, और कल्पना सोरेन
अमित जी,
किया जा रहा है।
को सीएम बना सकते हैं, ये भी खबरें लगातार आ रही है।
आमिष amish devgan जी, हम विपक्ष में भी रहे हैं और बड़ा फक्र है कि नीतीश जी के किसी विधायक, किसी मंत्री या उनके दफ्तर या उनके घर तक कभी कोई ed सीबीआई की टीम नहीं आई, क्योंकि हमारा जीवन राजनीतिक रूप से हमेशा बेदाग रहा है।
जी
झारखंड से आते हैं तनुज जी, नाम है तनुज इनका, झारखंड के बिरसा मुंडा भगवान के प्रदेश से आते हैं और तनुज नाम है लेकिन तमीज रत्ती भर की नहीं है। पूरे झारखंड के संस्कार को टेलीविजन चैनल पर बैठकर आज तनुज खत्री ने तार तार किया है। ये झारखंड की जनता भी देख रही होगी और तनुज जैसे लोगों को जरूर सबक सिखाई होगी। बड़ी भोली भाली जनता है झारखंड की, बहुत सुंदर और खूबसूरत प्रदेश रहा है झारखंड, झारखंड पे गर्व होता है सबको। लेकिन आज तनुज जी आपके सिर्फ एक शब्द ने, कुशब्द ने, कुत्सित मानसिकता ने उस प्रदेश के को थोड़ा उसकी इज्जत को धूमिल किया है। झारखंड में मान लीजिए शिबू सोरेन के पुत्र सुपुत्र सीएम हैं, अरे तनुज जी थोड़ा रुक जाइए, अरे थोड़ा तमीज जेब से निकालिए और भेजे में डालिए, अरे थोड़ा तमीज जेब से निकालिए और भेजे में डालिए, थोड़ा भेजा खुलेगा तो थोड़ा तंदुरुस्त रहेंगे।
बहुत अच्छा। जब झारखंड को लूटा जा रहा था तब आपकी संवेदना कहां थी? जब झारखंड के खनिज को लूटने का काम bjp कर रही थी पिछले पांच सालों में, यहां के अधिकारों को, यहां के सीएनटी एसपीटी कानून को, को, को बदलने का काम कर रही थी, तब आपकी कहां संवेदना थी?
शब्दों का इस्तेमाल राजनीतिक जीवन में ढंग से करिए।
आदिवासियों पर गोली चलाई जा रही थी तब आपकी चिंता कहां थी?
टेलीविजन चैनल ये आपके गुंडागर्दी का प्रदेश नहीं है, गुंडागर्दी नहीं है ये कि आप कुछ भी बोलते रहेंगे और चलता रहेगा।
बिरसा मुंडा के वंशजों को गोलियां से, गोलियों से भूनने का काम हुआ था खूंटी में, तब आप कहां थे?
नाम तो माता पिता ने आपका तनुज रखा और तमीज रत्ती भर की नहीं है आपको, एक पैसे की तमीज नहीं है।
खूंटी में, खूंटी में बिरसा मुंडा के, बिरसा मुंडा, भगवान बिरसा मुंडा के
पूरा
तनुज खत्री
अनुयायियों पर गोली चलाई थी,
कोयले से को,
आपके
तब आप कहां थे?
नहीं नहीं,
तब आपकी
बीच में नहीं बोले वो।
झारखंड के कोयले को मुंह पे पोत लीजिए, फिर कोयला अग्नि भी जलाता है, कोयला कालिख मुंह पे पोत दिया है आप लोगों ने।
संवेदना कहां थी? नहीं, बीच में नहीं तो मेरा नाम लेकर के गलत बयानबाजी कर रहे हैं तो मैं तो बोलूंगा ना।
झारखंड की खदानों के सारे कोयले के कालिख मुंह पर पोत के घूम रहे हैं और ed से भाग रहे हैं, उसके बाद कह रहे ओ हो वाह वाह हमारा मुख्यमंत्री तो बहुत ईमानदार है।
अरे कालिक तो भारतीय जनता पार्टी के मुंह पर पुतेगी, चुनाव में कालिक पुतेगी भारतीय जनता पार्टी के मुंह में।
ऐसे मुख्यमंत्री को धन्यवाद जो ed के डर से दर दर और किस किस बेडरूम में घूमते हुए भागते चले जा रहे।
अरे चुनाव में कालिक पुतेगी। और आइएगा झारखंड देखने के लिए कि कैसा यहां कालिक पुतता है और कैसे तीर धनुष चलता है।
धन्य है झारखंड की जनता से इस बार का आपको जवाब देना पड़ेगा। वो प्रदेश अपने गौरव पर समझौता नहीं करता, वो बिरसा मुंडा का प्रदेश है।
खूंटी में जब, खूंटी में जब बिरसा मुंडा यदि आदिवासियों पर जब गोली चलाई थी भारतीय जनता पार्टी
आपको इस बात को याद रखना पड़ेगा। वो
एक मिनट
ने, तब आप कहां थे?
जो है झारखंड है, झारखंड के जंगलों से
तनुज खत्री, तनुज खत्री शांत,
आदिवासियों को का चीर
आप बचेंगे नहीं तनुज
आपके बीच
हरण करने का काम किया
जी।
में वो नहीं बोले, आपने लगातार चार मिनट बोला निर्विवाद, ठीक है, आप जाओ,
था, उन पर उनको गोलियां चलाने का काम किया था, सीएनटी एसपीटी कानून को खत्म करने का काम किया था, भूमि अधिग्रहण बिल को ला करके उनकी जमीनों को हड़पने का काम किया था, तब आप कहां थे?
अरे तनुज तमीज रख लीजिए, जेब से निकालिए, थोड़ा चिप डालिए। अरे तनुज जी थोड़ा तमीज पहले निकालिए, चिप को दिमाग में डालिए, थोड़ा शालीनता पहले लाइए।
बिरसा मुंडा के वंशजों,
आप राजनीति के लायक व्यक्ति मुझे दिख नहीं रहे।
नहीं, आप शालीनता का, आप शालीनता का लेक्चर नहीं दे सकते हैं।
आप अपने मुख्यमंत्री से पूछे किस किस बेडरूम में घूम के भाग रहे हैं। पूछे मुख्यमंत्री से कि जब ed पहुंची थे तो किस किस दफ्तर, किस किस दर दर ठोकर खा के भागे जा रहे हैं।
आप शालीनता का लेक्चर कहीं और दीजिएगा। आप कमजोर समझने की गलती करते हैं।
वैसे मैं मानता हूं कि वो पुराना उनका ऐतिहासिक संस्कार है।
आप, आप, आप कमजोर समझने की गलती करते हैं।
कोयला मंत्री रहते हुए शिबू सोरेन गायब हो गए थे।
आपका अहंकार हावी है।
मनमोहन सिंह के पहले कार्यकाल में शिबू सोरेन 45 दिन तक
पर बीस दिन,
शिबू सोरेन गायब होंगे।
गायब थे, तो उन्होंने अपने पारिवारिक संस्कार का परिचय दिया, मुझे इसमें कोई आश्चर्य नहीं है।
अरे शिबू सोरेन एक आवाज लगा देंगे ना तो भारतीय जनता पार्टी गायब हो जाएगी झारखंड से।
और आप वही कर रहे हैं यहां बैठकर टेलीविजन चैनल पर, तो इसको झारखंड की जनता आपको बताएगी कि आप कर क्या रहे हैं।
अरे आज कोई ऐसा नेता नहीं है जो उनका पैर छू करके नहीं जाता है। गुरुजी है वो, आपकी हैसियत नहीं है।
आप जनता को, भोली भाली जनता को ठगी का काम कर रहे हैं।
ए, आपकी हैसियत नहीं है गुरुजी के बारे में बात करने की, आपकी हैसियत नहीं है।
एक सेकंड, एक सेकंड,
दिशोम गुरु शिबू सोरेन है, उनके बारे में आप जैसे लोगों की
अरे आपकी नहीं, आप बहुत बड़ी हैसियत वाले हैं, वो जनता बताएगी
एक
हैसियत नहीं है बात
आपको।
सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, ना हैसियत पे जाए ना, एक सेकंड, जी जी, एक एक सेकंड, तनु, तनु, तनु जी आप उत्तेजित हो रहे हैं, हैसियत पे ना जाए, मेरा निवेदन है।
करने की। आप शिबू सोरेन जी के बारे में बात करेंगे, हैसियत नहीं है आपकी शिबू सोरेन जी के बारे में बात करने।
बहुत प्रतिष्ठित कार्यक्रम है, बहुत बहुत जनता देखती है और जनता इस कार्यक्रम को अखंड प्यार करती है, बहुत प्रेम करती है, बहुत प्रेम प्यार करती है देश की जनता इस प्रोग्राम की। और इस प्रोग्राम में आना, मैं बार बार कहता हूं कि जो भी मेहमान इस प्रोग्राम में आता है वो सामान्य बात नहीं होती, उसको पूरा देश सुनता है। एक हजार प्रोग्राम चल रहे हैं कई सारे न्यूज चैनल्स के ऊपर, और मैं ये बात जिम्मेदारी से कह रहा हूं, जो aar paar की व्यूअरशिप है शायद ही किसी और प्रोग्राम की हो, चाहे वो कोई भी चैनल हो, सबसे तेज हो या कोई भी चैनल हो, जो aar paar की व्यूअरशिप है उसके मुकाबले की व्यूअरशिप नहीं है। और वो इसलिए नहीं है क्योंकि हम जिम्मेदारी से काम करते हैं, क्योंकि हम सवाल उठाते हैं जहां जरूरी होता है, जहां लाजमी होता है। लेकिन बड़ी बड़ा प्रश्न यह है कि कल्पना सोरेन ने चीफ सेक्रेटरी से बात करी है और डीजीपी से बात करी है। अब सोचिए, कल्पना सोरेन मुख्यमंत्री भी नहीं है, मंत्री भी नहीं है, लेकिन वो डीजीपी और चीफ सेक्रेटरी के साथ डायरेक्ट बात कर रही है, यानी मामला आगे बढ़ गया है, मामला आगे बढ़ गया है। और बाइक से भागे थे hemant soren, दिल्ली से बाइक से भागे थे जब 41 घंटे गायब रहे थे, जिसके बाद अचानक एक नाटकीय ढंग से वो रांची में प्रकट हुए। तो सवाल कई सारे उठते हैं और जो बात बोली जा रही है कि आखिरकार इंडिया गठबंधन की जो पटकथा थी वो यही थी, और अब india alliance, arvind kejriwal की पार्टी, कांग्रेस पार्टी क्या इस चीज का भी समर्थन करेगी? मैं जानना चाहता हूं। मेरे साथ विनय मिश्रा है। विनय मिश्रा, जो hemant soren कर रहे हैं, क्या उस राजनीति का आप समर्थन करते हैं? विनय जी, आप एमएलए हैं, एक विधायक हैं, जवाब, फिर मैं ब्रेक के लिए जाऊंगा।
देखिए देखिए सबसे बड़ी बात तो मैं एक बात कहना चाहता हूँ, आम आदमी पार्टी का एक बड़ा स्पष्ट है कि हम पहली बात तो ed के किसी भी जांच से भाग नहीं रहे हैं। दूसरा, ed जिस तरीके से अब ed ed नहीं रह गया, भारतीय जनता पार्टी का एक संस्था बन गई है और अब ed के दफ्तर में नहीं फैसला होता किसके यहाँ छापा डालना है, किसको अरेस्ट करना है। अब ये भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर में यह फैसला होता है कि कल किसके ऑफिस में आपको छापा डालना है, कल किस नेता को अरेस्ट करना है।
जी ठीक है,
हमें इस बात से दिक्कत है। ed काम करे, स्वायत्त संस्था है, ईमानदारी से काम करे। ये क्या कि सिर्फ bjp में जो चला जाए वो एकदम क्लियर हो जाए और जो दूसरी पार्टी में बिल्कुल भ्रष्टाचारी है। पंचानवे परसेंट विपक्षी नेताओं पे आप छापा डालते हैं, उनको अरेस्ट करते हैं। क्या bjp में जितने सब पाक साफ है? हमारा कहना यह है, आप जांच करें तो ईमानदारी से करें। आपने संविधान की शपथ ली है, ना कि भारतीय जनता पार्टी की शपथ ली है आपने।
बड़ी खबर आ रही है jharkhand से, बड़ी खबर आ रही है, कुछ ही कुछ ही देर में गिरफ्तारी हो सकती है hemant soren की। ये इस समय की बड़ी खबर है। छह घंटे से ज्यादा हो गए पूछताछ को। कल्पना सोरेन को ताकत देना चाहते हैं hemant soren, लेकिन परिवार में विवाद है इसको लेकर। मैं ब्रेक के बाद आ रहा हूं इस खबर के ऊपर।